इस्तानी निवासी उमेश राजपूत ने बताया कि लाल दर्वाजा फतेपुर सीक्री के समीप बनी पोकर के पास एतिहासिक भोलेनाथ के मंदिर पर आकाशी बिजली गिरी है जिसके गिरने से मंदिर के साथ मूर्तियां भी छतिग्रस्त हुई हैं आकाशी बिजली से दू म महिलाओं के हाथ पैर भी जुलस गए हैं महिलाओं को स्वास्त के इंद्र फतेपुर सीक्री उपचार के लिए लाया गया है उमेश ने बताया कि प्राचीन मंदिर करीब 400 वर्ष पुराना है और इसका जिड़ो धार 2019 में कराया गया था मंगलवार संध्या करीब साड़े इच्छे बज़े अचानक से बदले मौसम के चलते आकाश ये बिजली गिरी है। है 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 था इस अखिर्ब धार करता है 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 कि अगे चुबहां कि जो गुवम्द की ऊंचाई लभाक इसकी वंचाई लभाक लिए कि पैतालीस फिटल्ट थी बस इतना ही छती रस्डोके हैं चाते वर्वाक बाकी की बढ़ी पटशिए यह चीज हुए है कि पोई नहीं है यहां पर हम लोग स्वेह ही अपने आप अपनी स्वेच्छा से अपने अनुसारी सब लोग पूजा पाट करते हैं और अच्छी स्वेद्धा वाफसी करते हैं सब लोग सोगे साम कितना समय हो गया जी समय लगबग मंद्र कर निर्मार तो दोजार उनीस में हुआ है प्रत्मा लगबग 300-400 साल पुरान ही है बहुत प्राचीन सवे से पूजा करते चले आ रहे हम लोग करते हैं यह जो है लगबग साथ शिट का जे कलस था सबसे पहले इसी पर इसा लग रहा है कि अगाशी बिजली करी होगी कि अगाशी में लगबग साड़े छे के आसपास था और यह जो है दिनांक आस तारीक 15 समय लगबग साड़े छे के आसपास था तारीक 14-3-2023 और दिन मंगलवा जो तीकरस्त हुआ है पूरा मंदिर समय इसी समय की है लगबग साम को अगलब जो दो जो और वाइपास बोड शीख लाज वाइपास ब्लूट जीख शावा बाट मंपा इंक प्रतर ने और नमें प्राकर वर्ट की चिकर्ट प्रका है और उसमारी यह बहा पिट पर चाली की सिकाए अगी है मंदर का पूरा जो द्रियायो मंदर और वहला को यह इसमें शिकर्ट साले में लाए वह पैलाग शुड़ा बूलिये उनके पती का नाम है असोप और वाइप और तिंटी झाली